Hello everyone, yes this is sovind sir. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से चैनल में। बात होने वाली है 12 अगस्त शिफ्ट 1 के पेपर की। जी हाँ, 12th अगस्त शिफ्ट 1 के पेपर की हम कुछ बातें कर लेते हैं। देखो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो बताया गया है पिछले कई, अ, दिनों में वही सब पूछे जा रहे हैं, घुमा घुमा के पैटर्न चेंज किया जा रहा है, लेकिन कंटेंट वही है। तो जो बेसिक चीज़ है वो भूलना नहीं आपको कि पूरा टेक्स्ट बुक रीड करके जाना है, इंपॉर्टेंट को बार बार करके जाओ। जो मेगा पीडीएफ मैंने बना के दिया है, जो मैराथन के लेक्चर बना के दिए, वही सब पूछे जा रहे हैं। तो उसके बाहर का सर कुछ कर लूँ मैं, एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना है, वही सब बार बार पूछे जा रहे हैं। यहाँ पे मैं कुछ क्वेश्चन लेकर आया हूँ 12th अगस्त शिफ्ट 1 के। आ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि बहुत सारे क्वेश्चंस नहीं ले पाया हूँ। एक रीज़न है क्योंकि आप लोग क्वेश्चन भेज ही नहीं रहे हो, पहली बात तो बड़े मुश्किल से मुझे 8-10 क्वेश्चन मिले हैं 12th अगस्त के शिफ्ट 1 की। देखो, जब पीसीएम का शिफ्ट था तो बच्चे बहुत सारे थे और हर एक बच्चा जो है कि मुझे भेज रहा था। अब यहाँ पे सिर्फ मुझे एक दो बच्चे ने भेजा और बड़ी मुश्किल से याद करके 3-4 क्वेश्चन एक बच्चे ने भेजा, 3-4 क्वेश्चन एक बच्चे ने भेजा, ऐसे करके मेरे पास टोटल 8 क्वेश्चन का यहाँ पे, अ, बोलते हैं ना कलेक्शन हुआ है। बट जितने भी क्वेश्चन मुझे आ रहे हैं तो मैं चाहता हूँ कि यार जितने भी मेरे पास आ रहे हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँ ताकि जिस बच्चे का एग्जाम है उसका थोड़ा सा भला हो जाए। चलिए देखते हैं। यहाँ पे सोम करके बच्चा था, इसने यहाँ पे भेजा था मुझे। The value of temperature and pressure required in Dow's process for the preparation of phenol are respectively. मतलब कि आपको बोलना था कि भाई डाउस प्रोसेस के लिए जो हम यूज करते थे, अगर आपको याद होगा तो ये आपका क्लोरोबेंजीन देख लो यहाँ पे, ये क्लोरोबेंजीन, इसमें जब आप मिलाते थे एन ए ओ एच, तो भाई आपको ये पता है कि 623 केल्विन टेम्परेचर और 150 एटमॉस्फेरिक प्रेशर अप्लाई करते थे, जिसकी वजह से आपको मिलता था सोडियम फिनॉक्साइड। कुछ याद आ रहा है? और फिर जब इसके अंदर हम मिलाते थे एच सी एल तो हमारा आंसर बनता था फिनॉल। ये पूरा प्रोसेस था इस तरह से, मैं डायरेक्टली आंसर दिखा रहा हूँ। यहाँ पे क्वेश्चन में ये पूछा गया है, ये चीज़ पूछी गई है। इसका जो राइट आंसर होगा वो नंबर डी हो सकता है यहाँ पे लास्ट वाला, 623 and 150 atmospheric pressure. What is the position of an element in modern periodic table if its electronic configuration is three D ten four S two? अगर थ्री डी टेन है मतलब कि ये तो बात सही है कि ये तो लास्ट वाला है, जिंक आ गया, इसका मतलब कि आपको बोलना पड़ेगा 12 नंबर का ग्रुप आएगा। ग्रुप कितना आएगा? 12 नंबर वाला ग्रुप आएगा और पीरियड आएगा फोर्थ पीरियड। कुछ याद आया?
कुछ याद आया? फोर्थ पीरियड डी ब्लॉक में बारह नंबर का मतलब ये जिंक एलिमेंट है, मैं आपको भी बता देता हूँ। इसका नंबर होगा यहाँ पे थर्टी। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? चेक कर लो, इसका राइट आंसर होगा number C, period four group twelve. In which of the compound M N shows highest oxidation. तो यहाँ पे एम एन को सॉल्व करना है। बच्चे ने क्या लिखा है क्लियरली पता नहीं चल रहा है, यहाँ पे शायद एम एन ओ फोर लिखा है शायद, ठीक है, ऐसा कुछ तो लिखा है कि अगर एम एन ओ फोर लिखा होगा तो ऑब्वियस है। अब वो डिपेंड करता है यहाँ पे क्या लिखा है बच्चे ने, या एम एन ओ टू लिखा है, पता नहीं, बहुत क्लियर नहीं हो पाया। लेकिन अगर मैंने इसको मान लिया एम एन ओ टू मान लिया तो यहाँ पे एम एन का ऑक्सीडेशन प्लस फोर होगा। हर एक ऑक्सीडेशन देखते चलते हैं। इसको मैंने ले लिया थ्री टू या सिक्स, तो यहाँ पे M N O two O three में एम एन का ऑक्सीडेशन प्लस थ्री होगा। यहाँ पे फोर टू या एट, एट प्लस टू, मतलब यहाँ पे K two M N O four की अगर मैं बात करूँ तो एम एन का ऑक्सीडेशन प्लस सिक्स होने वाला है, फोर टू जा एट, और यहाँ पे जो के एम एन ओ फोर होगा इसके अंदर एम एन का ऑक्सीडेशन प्लस सेवन हो जाएगा। तो ये प्लस सेवन वाला राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे ज़्यादा ऑक्सीडेशन पूछा गया है तो K M N O four, four two जा eight, minus eight plus one minus seven, वहां जाके बचेगा प्लस सेवन, ठीक है। हाईएस्ट ऑक्सीडेशन पूछा गया है। Which of the following monomer of glyptal, तो आपको याद करना है, आपको एक टेबल मैंने दिया था, अगर आपको याद होगा तो ग्लू बनाने के लिए ग्लिप्टल यूज किया जाता है, ठीक है। तो आपको वो जो टेबल मैंने बताया है लास्ट पेज पे, उस टेबल को यूटिलाइज करो। टेबल कहाँ से? फ्रॉम पॉलीमर चैप्टर का, फ्रॉम पॉलीमर चैप्टर का टेबल जो कि आपको अच्छे से करके लेना होगा। बॉन्ड ऑर्डर टू किसका होगा ये बताना, तो, तो आंसर आएगा ओ टू। ऑप्शन में जो भी दिया उसके अंदर अगर ओ टू दिया है तो आप मार्क करो O two, O two will be the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट है what is the true about adiabatic. Adiabatic के लिए सही बात क्या है? एडियाबेटिक के लिए सही बात क्या है? तो याद करो एडियाबेटिक का मतलब क्या था। एडियाबेटिक का मतलब था कि हीट का बिल्कुल भी लेना देना बंद हो जाएगा, मतलब कि Q इक्वल टू जीरो वाला कंडीशन फुलफिल होगा यहाँ पे। तो एडियाबेटिक का कंडीशन यहाँ पे Q इक्वल टू जीरो होगा, मतलब कि ये आपका कंडीशन होगा एडियाबेटिक के लिए। न्यूमेरिकल भी आ सकता है, ठीक है। विच इज एम्फोटेरिक ऑक्साइड, देख लो यहाँ पे ये भी काफी अच्छा होता है कि भाई एम्फोटेरिक ऑक्साइड कौन सा है, याद कर लो। बेरिलियम करके क्वेश्चन, इसका आंसर डी वाला हो जाएगा आपको, ठीक है। Beryllium oxide is amphoteric oxide, aluminium के जैसा ही दिखता है, ठीक है। तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा बेरिलियम। चलेगा, कोई दिक्कत है किसी को कहीं पर भी, ये आपको आ, जो एस ब्लॉक एलिमेंट है या ग्रुप नंबर वन एंड टू है वहाँ पे आपको मिल जाएगा। जनरली आपको याद होगा कि लिथियम का जो रिलेशन होता है वो किससे मैच करता है, मैग्नीशियम से मैच करता है। वैसे ही बेरिलियम का जो रिलेशन है वो एल्यूमिनियम से मैच करता है। तो ये एम्फोटेरिक दिखाएगा क्योंकि एल्यूमिनियम भी एम्फोटेरिक नेचर दिखाता है, ठीक है। डायगोनल रिलेशनशिप याद आया। तो एक छोटा सा वीडियो ठीक है, bond length of C H three B R. देखो इसके ऑप्शन तो दिए नहीं है, लेकिन इतना बोल सकते हैं कि सी बी आर का जो बॉन्ड होगा, अगर इसको आप कंपेयर करेंगे सी आई के साथ में, C B R, C C L और सी एफ, तो सी बी आर का बॉन्ड जो है आई से छोटा होगा, लेकिन बाकी इन सबसे बड़ा रहेगा, बस ये ध्यान देना, चलेगा। तो यहाँ पे बॉन्ड लेंथ एक्चुअल में पूछा गया था नंबर के रूप में, या फिर पूछा गया था आपको कंपैरिजन के रूप में, वो डिपेंड करता है, ठीक है, चलेगा। तो कंपैरिजन इसका ये होने वाला है कि सी एच थ्री आई का यहाँ पे लेते हैं लॉन्गेस्ट बॉन्ड लेंथ होगा, लॉन्गेस्ट बॉन्ड लेंथ होगा, और यहाँ पे वो बोल सकते हो शॉर्टेस्ट बॉन्ड लेंथ होने वाले, शॉर्टेस्ट बॉन्ड लेंथ आएँगे, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे yes, sea water is which kind of mixture. देखो ये कुछ क्वेश्चन है जो शायद 10 शिफ्ट का भी हो सकता है, क्योंकि मैंने क्वेश्चन मुझे मिल नहीं रहे थे, तो जो जो बच्चा मुझे भेजा था रिसेंट में वो मैंने लिए हैं, तो शायद अगर ये, अ, टेंथ अगस्त का भी हो सकता है या फिर इलेवेंथ अगस्त का भी हो सकता है, ऐसी भी पॉसिबिलिटी हो सकती है, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन मत लेना, मेन एम है कि आपको क्वेश्चन पता होना चाहिए। सी वाटर तो बाय डिफॉल्ट सी वाटर में नमक सॉल्ट सॉलिड होता है, तो आप बोलेंगे सॉल्यूट आपका सॉलिड रहेगा और जो सॉल्वेंट रहेगा वो कैसा होना चाहिए, लिक्विड होना चाहिए। तो वो इस कैटेगरी का, इस कैटेगरी में आ सकता है कि सॉल्यूट सॉलिड और सॉल्वेंट जो है कि आपका लिक्विड रहेगा, ये कैटेगरी को बिलोंग कर सकता है, ठीक है। तो सी वाटर इस टाइप में आ सकता है, चलेगा। चलो यहाँ पे तो बहुत ही छोटा सा वीडियो हुआ है, क्योंकि जेन्युइन आप खुद अपने आप से पूछो क्या आपने क्वेश्चन मुझे सेंड किया, बिल्कुल नहीं किया, ठीक है। 2 से 3 बच्चों ने सेंड किया था मुझे, तो मैं वही क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ। मुझे पता है कि आप जितने बच्चे पीसीएम के थे उसके बहुत ही कम बच्चे, उससे बहुत ज़्यादा कम बच्चे पीसीबी के होंगे, नो डाउट। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि क्वेश्चन भेजना चाहिए, ठीक है, मेरे पास क्वेश्चन है मैं सेंड कर देता हूँ, तो आपका इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होने वाला है। कुछ टाइम जाएगा, कुछ थोड़ी सी आपकी मेमोरी, हम मेमोरी ओरिएंटेड क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन आप बताएंगे तो जिससे फ़ायदा होगा आपके आने वाले बैचेस के लिए, चलेगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय बच्चे, बाय। चलो बाय एवरीवन, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।